Rampur में निलंबित सीओ और इंस्पेक्टर पर मुकदमा दर्ज। दुष्कर्म का मुकदमा न लिखने के चलते एसआईटी ने कराई सीओ और इंस्पेक्टर के खिलाफ FIR दर्ज। Rampur में करीब एक साल पहले दुष्कर्म का मुकदमा न लिखने के चलते निलंबित सीओ और पूर्व इंस्पेक्टर सिविल लाइंस पर धारा एक सौ छियासठ ए के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। ये मुकदमा एसआईटी मुरादाबाद ने सिविल लाइन थाने में दर्ज कराया है। गौरतलब हो कि आपको बता दें, Rampur के सिविल लाइन क्षेत्र की एक महिला थानागंज क्षेत्र के विवेकानंद हॉस्पिटल में काम करती थी। अप्रैल माह वर्ष 2021 में महिला ने सिविल लाइन थाना कोतवाली में थानागंज इंस्पेक्टर रामवीर यादव और अस्पताल संचालक विनोद यादव और दो अन्य के खिलाफ तहरीर दी थी। अस्पताल की सीसीटीवी फुटेज भी नष्ट कर दी गई थी। आपको बता दें गए, पीड़ित महिला ने तहरीर में आरोप लगाया था कि अस्पताल संचालक विनोद यादव, थानागंज इंस्पेक्टर रामवीर सिंह यादव ने उसे अस्पताल में बंद कर कर उसके साथ दुष्कर्म और दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया था। आपको बता दें, साथ ही मारपीट की गई थी। इसके अलावा चार दांत टूटे गए थे उस महिला के। आरोपियों ने अस्पताल में लगे इस कैमरे की वीडियो फुटेज भी नष्ट कर दी थी। यही नहीं, आरोपियों ने महिला को जान से मारने की नीयत से दो अन्य व्यक्तियों पर हमला भी कर दिया था। इस दौरान रास्ते में डायल 112 police आते ही देख दोनों आरोपी महिलाओं को रास्ते में फेंक कर फरार हो गए थे। मुख्यमंत्री कार्यक्रम में पीड़िता द्वारा आत्मदाह की धमकी पर दी गई, जिसके बाद police एक्शन में आई और सिविल लाइंस में रात में ही FIR दर्ज की गई। आपको बता दें, ये घटना सब कुछ जो मामला है वो ऊंची पहुंच और बड़ी रसूख से जुड़ा हुआ है, क्योंकि सीओ विद्या किशोर और।